हाई मैं डोक्रा नगेंदर तालो सीकर में काडियोलोजिस्ट हूँ आज इस वीडियो में अपन जानेंगे एनाटोमी पार्ट यानि हाट के दो इस ट्रेक्चर है उसमें क्या-क्या है उसके बारे में आपन जानेंगे लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दो क्यूस हैं अब हाट के इनाटपी के बारे में जानते हैं तो हाट एक होलो-Maskular Organger जो अपनी बंद मूठी की size के जितना रहता है और इसका जो वेट की बात करें तो मेल में इसका वेट 325 गराम के लगवग रहता तो जो size और weight है heart का वो vary करता है age के साब से sex के साब से और अपना जो built रहता है उसके साब से vary करता है अब इसके location कहां रहती है तो heart है वो अपना media stannum middle media stannum में दोनों lungs के बीच में और sternum और third, fourth, fifth ribs के पीछे की तरफ रहता है और ये chest में ये obliqually place रहता है सिदा नहीं रहता है इसलिए इसका two-third part है वो mid line के left की तरफ रहता है और heart का जो apex है और इसका जो tip है वो point करता रहता है नीचे की तरफ down-ward और left-ward नीचे की तरफ फएस करता रहता है इसका main function रहता है blood को pump करना यानि हार्ट में बलड आता है और जो भी बलड आता है उसको ये पंप कर देता है अरोटा में ताकि अपने पुरी बोड़ी औरगन सेल सबको बलड और अक्शिजन और नूट्रिशन मिल जाता है अब हार्ट की एनाटोमी समझने के लिए अपन कंपेर करेंगे हार्ट को हाउस से एनि हार्ट और हाउस दोनों की जो एनाटोमी है इस टेक्चर है सेम रहता है कैसे वो जानते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं अपन हार्ट के चेम्बर की, तो हार्ट के जो चेम्बर रहते हैं, वो अपन हाउस के रूम्स की तरह मान सकते हैं, तो हार्ट में चार चेम्बर होते हैं, दो चेम्बर उपर रहते हैं, दो चेम्बर नीचे रहते हैं, तो जो दो चेम्बर उपर रहता है right chamber और left chamber तो वो divide करने के लिए इसमें एक muscles के layer रहती है जिसको septum बोलते हैं यह दोनी एक्रियम के बीच में है तो इसको intra-atrial septum बोलेंगे और यह वेंटिकल के बीच में है तो intra-ventricular septum बोलेंगे जैसे rooms को divide करने के लिए इसके बीच में दिवा लगए रहती है इसके बीच में septum रहता है तो यह जो उपर के chamber है यह blood को receive करते हैं इसलिए इनको receiving chamber भी बोलते हैं तो heart में blood आएगा इनमे फिर इनके तुरू ventricle में जाएगा और ventricle उस blood को pump out कर देते हैं यानि वहां से discharge कर देते हैं तो वह charging chamber होते हैं दूसरी अपन बात करें वाल्व की यानि जिस तरह अपने गर में अंदर गुसने के लिए gate रहता है विसी तरह heart में blood को जाने के लिए वहां वाल्व रहते हैं और वो wall हैं जो विन्य डारेक्शनल blood flow को maintain रखते हैं blood को पीछे की तरफ वापिस नहीं आने देते हैं तो उससे अपने heart का जो उसका function रेगुलर चलता रहता है तो heart में चार्ट वाल होते हैं दो वाल atria और ventricle के बीच में रहते हैं जिसमें right वाले को tricuspid वाल बोलते हैं और left वाले को mitle वाल बोलते हैं ये दोनु वाल जब बंद होते हैं तो heart की जो फैस sound आती है लब वो इनके बंद होने से आती है और जो दो वाल दूसरे वाल ये वाल होते हैं वाल लेता है पल्मनरी आर्ट्री और right ventricle की बीच में और एक वाल अरोटिक वाल लेता है जो left ventricle और अरोटा की बीच में वो दूनु वाल जब close होते हैं तो डब sound आती है अब तीसरा बात करते हैं वाल्स की जैसे घर को जो room है उनके चारों तरफ covering रहती है दिवार की उसी तरह heart में भी चारों तरफ wall रहती है जिसको myocardium बोलते हैं अपन muscles बोलते हैं और वो जो heart की muscles रहती है उसमें तीन तरह की covering रहती है जैसे अंदर की layer रहती है उसको endocardium बोलते है midol layer जो main layer रहते उसको myocardium बोलते है और जो बाहर की layer रहते है उसको captivity इन तीनों लेयर के ऊपर भी एक पूरा एक कवरिंग रहता है जिसको पेरिकारqi distinguish ह्ठ करता है उसमें कुछ tubes, lubricants帶 होते हैं जो षंट को adjacent organ का उनके friction ने १ैंजुन Kannा में इंजरी होने से बचाता है वाल की थिकनेस की बात करें तो जो सबसे थिक जो चेंबर होता हाट का वो लेप्ट बहंटिकलर ह ITΙ क्योंकि लेप्ट बहंत को पूरी बोड़ी के रेजिस्टेंस के विपांप करना रएता है तो उसकी जो थिकनेस है 11 to 15 24 mm रहते हैं और राइट वेंटिकल है वो लोग प्रेसर चंबर है तो उसकी ठीकनेस से चार शे पांच इंफिरयर वेरेना के बाद दोनुए के बलड आ जातें राइट एक्ट्रे में एर एक्ट्रेसरे से ट्राइकस्पेड वाल के थू. वह आ जाएंगे वह ऩू. और एक्ट्रियमग में उप्लमरी वाल केम तो पुरे बोडी और और शुमगन को सब को ब्लड और नूट्रिसन सप्लाई कर देगा तो इस तरह जो ब्लड वेसल्स रहती हैं जो हार्ट को ब्लड लेकर आति हैं उनको वेन बोलते हैं और जो blood heart से बाहर लेकर जाती है Wasasset उनको armary बोलते हैं इनको अफकेद कर सकते हैं यहाई जैसे अपने घर में pipeline लगी रहती है पाले की जो लाइन लगी रहती है उस्से इनको compare कर सकते है उसको अपन क्वार कर सकते हैं अपने घर की electricity से जैसे एकनने electricity ओन कया पूरा घर में light light हो जाएगा रोस्न नहीं हो जाएगी और वैसे ही हाट में जैसे electric current आएगा यानि जो ऐसे नोड रहता है यह इन्होर नोड रहता है वो राइटेटेम में रहता है वहाँ जैसे वह इंपल्स रिलीज करेगा वह इंपल्स वहां से एसे नोड से एट्रेयम में कंडेक्ट होगी एट्रेयम से फिर एवी नोड एवी नोड से हिस बंडल में इस बंडल से और राइट बंडल और लेप्ट बंडल में जाएगी और लास्ट में परकेंजे फाइबर में चली तो यह हार्ट को ब्लड कोन सप्लाई करता है तो हार्ट को ब्लड सप्लाई करते हैं उन नस्वों को अपन बोलते हैं कोरोनरी आर्ट्री जो कोरोनरी आर्ट्री है हार्ट को ब्लड और उक्षिजन सप्लाई करती है और उन ही में यह ब्लोक हो जाता है को ब्लड सप्लाई तो हाट में कितने चैमबर और कितने वाल उते तो हाट में चार चपेंबर और चार्रौ两जा है ढ़ानेक्षन किस्टम है हाट का उसके बारे में डिटेल में जानेंगे नेक्स्ट वीडियो में धन्यमत